हाँ जी, कल अपन ने भूगोल की सीरीज में भौतिक प्रदेशों में दक्षिणी पूर्वी पठार, जिसे हाड़ौती के नाम से भी जाना जाता है, के बारे में पढ़ लिया था। आज अपन इस भौतिक प्रदेशों के जो महत्वपूर्ण पर्वत हैं, पठार हैं, उनके बारे में अध्ययन करते हैं। तो राजस्थान के प्रमुख पठार दक्षिण अरावली में स्थित कुछ हैं, बाकी अन्य भी हैं। मुख्यतः इसमें दक्षिणी अरावली से संबंधित ही हैं। जो पहला है उड़िया पठार, सिरोही में स्थित है। इसकी ऊंचाई 1360 मीटर है। ये राजस्थान का सबसे ऊंचा पठार है। इम्पोर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है और वर्तमान में डाटों के अभाव, जो आंकड़े हैं अपर्याप्त होने की वजह से ये और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है आबू पर्वत, क्योंकि आंकड़े बदले हैं, जिले बदले हैं, इसकी ऊंचाई थोड़ी बदली है। आबू पर्वत सिरोही में स्थित है, 1200 मीटर ऊंचा है। आबू पर्वत एक बेलो बेथोलिक संरचना है, बेथोलिक संरचना गुंबदाकार संरचना है का उदाहरण है। नेक्स्ट आ जाता है बोराट पठार, उदयपुर में स्थित है। इसकी ऊंचाई 1225 मीटर है। ये राजस्थान का दूसरा सबसे ऊंचा पठार है। ये बोराट पठार गोगुंदा व कुंभलगढ़ की पहाड़ियों के मध्य स्थित है। गोगुंदा उदयपुर में और कुंभलगढ़ राजसमंद में। उदयपुर U D I Rajsamand. Lasadia पठार ये सलूम्बर में, पहले उदयपुर में था। जयसमंद झील के पूर्व में कटाफटा उबड़ खाबड़ पठार है। ये लसाड़िया पठार है, वो जयसमंद झील के पूर्व में स्थित है और कटाफटा पठार है, यानी उबड़ खाबड़ पठार है। छप्पन की पहाड़ियाँ व नाकोड़ा पर्वत बाड़मेर में गोलाकार रूप में स्थित है। बहराच व उदयनाथ पर्वत अलवर में स्थित है। ढोरा पर्वत व झारोला पहाड़ जालोर में स्थित है। पिडमांट पर्वत देवगढ़ उदयपुर के समीप निर्जन पहाड़ियों के बीच टीलेनुमा जो ऊंचे भूभाग हैं उन्हें पिंडमांट मैदान या पिंडमांट पर्वत के नाम से जाना जाता है। मैदान भी आ सकता है, ये थोड़ा ध्यान रखना है। बीजासन पहाड़ मांडलगढ़ भीलवाड़ा में स्थित है। नेक्स्ट अपन आज इसी के साथ राजस्थान के apvah क्षेत्र के संबंध में सामान्य परिचय और देख लेते हैं। राजस्थान का apvah तंत्र, नदियां में झीलें, न्यू टॉपिक अपना शुरू हो गया है। एक टॉपिक, दो तीन टॉपिक कंप्लीट हो गए, आज न्यू टॉपिक स्टार्ट कर दिया है अपन ने। इसमें पृष्ठभूमि में देखते हैं कि राजस्थान में माही व चंबल प्रमुख बारहमासी नदी हैं। ये दो ही नदियां बारहमासी हैं, यानी बारह महीने बहती, बारहमासी मतलब बारह महीने बहती रहें। प्रमुख बरसाती नदियों में लूणी व बनास है।
राजस्थान में पूर्णतः बहने वाली सबसे लंबी नदी व सर्वाधिक जल ग्रहण क्षेत्र वाली नदी बनास है। यानी जी सबसे लंबी शाखाएँ जिसकी हैं वो बनास है। और सबसे लंबी लंबी नदी भी पूर्णतः सब बहने वाली, राजस्थान की राजस्थान में बहने वाली जो पूर्ण नद, सबसे लंबी नदी है वो बनास है। वैसे सबसे लंबी नदी है वो चंबल है। वैसे सबसे लंबी राज्य राज्य की सबसे लंबी पूर्णतः बहने वाली तो बनास है और राज्य की सबसे लंबी व सर्वाधिक सतही जल वाली नदी चंबल है, जबकि सर्वाधिक जलग्रहण क्षेत्र वाली नदी बनास है। ये थोड़ा सा देखना, ध्यान देना इस जगह। सर्वाधिक जो नदियाँ हैं वो कोटा संभाग में हैं, सर्वाधिक जो बाँध बनाए गए हैं वो चंबल नदी पे बनाए गए हैं। राजस्थान के apvah तंत्र को तीन भागों में बांटा जा सकता है। तीन भागों में बांटकर इसको अध्ययन करते हैं। पहला अरब सागरीय नदी, नदियाँ जो राजस्थान में सत्रह प्रतिशत हैं, अंतःप्रवाही नदियाँ जो साठ प्रतिशत है, सर्वाधिक इन्हीं का प्रतिशत है राजस्थान में। इसका कारण यहाँ मरुस्थल का विस्तार होना है। बंगाल की खाड़ी की नदियाँ ये तेईस प्रतिशत हैं। राजस्थान में अंतःप्रवाही नदियाँ सर्वाधिक पाई जाती हैं क्योंकि राजस्थान में मरुस्थल का विस्तार सर्वाधिक है। अरावली को राजस्थान की जल विभाजक रेखा कहा जाता है क्योंकि यह बंगाल की खाड़ी और अरब सागर की नदियों को अलग करती है। ये अरावली है और ये इसके जो पश्चिम में जो नदियाँ बहती हैं वो अपना जल अरब सागर की ओर ले जाती हैं और पूर्व में जो नदियाँ हैं वो अपना जल बंगाल की खाड़ी में ले जाती है। इस कारण से अरावली को राजस्थान की जल विभाजक रेखा का के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट आ जाता है राजस्थान में नदी जल जिसको सतही जल कहते हैं, देश का एक पॉइंट एक छः प्रतिशत है। राजस्थान में भूमिगत जल देश का एक पॉइंट छः नौ प्रतिशत है। अब अपन बात करते हैं अरब सागरीय नदियाँ, ये अपन कल पढ़ लेंगे।